हलो दोस्तों स्वागत है आप लोग फिर से एक नए वीडियो पर दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि अगर आप लोग को कोई लोन अप्लिकेशन आपका फोटो वगरा मॉर्फ करने का धमकी देता है तो आप किस तरीके से उससों बच सकते हो वो डिटेल्स में आज आप लोग को शायर करने वाला हूँ क्या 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 स्टेप्स रहेगा जिससे कि आप लोग इस परिशानी से निकल सकते हो तो वीडियो पुरा इंड तक देखिए तभी आप लोगो पता चलेगा दोस्तों अगर आप लोग नए हो मेरे चैनल पर प्लीज सब्सक्राइब प्रिस करके बेल आइकन को हिट कर दो तकि ऐसे इन्फरमिशन जब भी दूँ सबसे पहले आपको नोटिकेशन दूरू मिलता रहें दोस् बड़ा परिसानी का बाते है जो कि आप सभी जो है जेल रहे हो आज मैं आप लोगो को थोड़ा बहुत जो है आप लोगो रात मिलेगा आप लोगो जो भी प्रोसेस बताऊंगा अगर आप लोग उसी तरीके से चलते हो तो थोड़ा बहुत आप लोगो को इससे छुटकरा मिल सकता है ठीक है दिखे ये अगर भेजगा किसी के contact list पे उसको भेजना हम रोक नहीं सकते लेकिन हाँ उससे prevent कैसे करना है मतलब बचना कैसे है उससे मैं आप लोगों को जो की process है वो मैं आप लोगों को बताऊंगा दिखे कोई अगर किसी को कुछ गंदा चीज़े भेजता है आप लोगों का नाम खराब करता है उसको रोकना possible नहीं होता है क्योंकि वो हमारे हाथ में नहीं होता है आप सभी के phone तो नहीं ले पाओगे या फिर आप सभी के phone पे थोड़ी ना ब्लॉक कर पाओगा किसी का नंबर तो आप लोगों को यह रोकना impossible आपके घरवाला जो सारक कुछ मैं इस वीडियो में बताओंगा तो वीडियो एंट तक दिखिए तब ही आप लोगों को पता चलेगा दोस्तों फ्रोड लोन अप्लिकेशन जो की साथ दिन का लोन अप्लिकेशन आप सभी को पता है जब loan देते हैं 7 दिन का tenure देता है छोटा ही amount होता है बड़ा amount नहीं होता है लेकिन क्या होता है कि अगर मानों कि कोई भी ऐसा मुसीबत होता है इन लोग का क्या है कि छोटा amount आप लोग सोचते हो कि छोटा amount है दे ही देते हैं फिर यह सब जहमेला नहीं पड़ेगा लेकिन द से क्ष़र्ट कर दिया और लोन आपका आप पास आप गया किया तो आप मतलब से निकल निकल नहीं के साथ कि अगर आप पैमेंट कर भी देते हो फिर भी वो लोग बोलेगे की रहे है अगर पेमेंट करते हो सीधा बोलेगा या अभर पेमेंट करोगे तो अभी करो नहीं करना है तो मैं आपके contact list पर जो कि नगा गंदा जो फोटो है या फिर मौर्फ पिक्चर जो है मों भेज़ता सूरू कर दूँगा या प्रूंटेकली जो डर जाओगे यूकि आपने पेमेंट किया फिर वी धाधा द हम्की दे रहा है तो आप लोगो सकता है या प 무슨 एसा है कि निट फोटो सुस्क्र के साथ आपका फोटो मौर्फ करके भेज सकता है तो यह एक बहुत बड़ा परिशानी है लेकिन आप लोग सोचते हो कि यह photos मिल कहां से राये हों लोगों दीखे पहला बात है जब आप apply करते हो तब क्या होता है कि आप पर एक selfie लिया जाता है वो selfie है काफी होता है वो selfie ही यहाँ पर यह काम लगता है और क्या है आप लोग का जो social media है उससे आप लोग बच के रही है क्यूंकि वहीं से यह लोग उठाते हैं आपका नाम मालूम है पूरा नाम तो हहीं पर देते हो आप लोग applications पर तो वहीं नाम से search करता है या फिर जो phone number आपको एक बहुत बड़ा सभूत देता हूं कि कैसे यह काम करते हैं जैसे कि आप लोग देख पार हो अगर आप सोचोगे कि यह जूट है ऐसा है नहीं होता है कि फेस्बुक वगरा यहां से नहीं लेता है तो आपको एक लाइफ प्रूब देता हूं तो यहां पर देखें य यह लोग फेस्बुक में आप लोगों को ढूंटा है अगर फेस्बुक में मिल जाते तो वहीं से फोटो उठाता है फोटो उठाने के बाद जो है आपको इस तरीके का फोटो देके आप लोगों है आप लोगों पता में चलता है आपका फोटो अगर फेस्बुक में है मतल gallery hack नहीं होता है, सिर्फ text applications जो text format में होता है, वो ही जाता है, जैसे कि text का numbers से होता है, contact list number होता है वो जाता है, SMS जाता है, location जाता है ये सब जाता है, लेकिन gallery hack नहीं करता है क्योंकि उसका size बहुत ही बड़ा होता है उसको store करना है possible नहीं होता है, क्योंकि आप अकेले नहीं हो all over India में करोरो लोग जो है इसे लोल लिये हैं, तो सबका अगर storage करेगा तो इसका database बहुत बड़ा होना चाहिए लेकिन इतना बड़ा database नहीं होता है, ठीक है तो इस तरीके का आप लोगों को हो सकता है तो आप लोग पहला बात है कि आपका photo कहां से मिलेगा पता चल गया, आपको सबसे पहले क्या करना है आपका Facebook में जो भी है आपका photo वहां पर seal करना है मतलब जो की protected होता है, देखेगा option मिलता है कि कोई भी आपका photo मतलब बिना permission की अगर आपका friend नहीं हुआ, तो आपका photo वहां से नहीं ले सकता देख भी नहीं सकता, ठीक है, screenshot बगर तो दूर की बात है तो इस तरीका का lock कर दीजिए, Facebook का profile में lock कर दीजिए ताकि आपका photo कोई सामने बाला party अगर आपका friend नहीं है वह screenshot ना ले या फिर कुछ गलत कम ना करे यह एक पहला step है, ठीक है, और मनों आपके पास phone चला गया ठीक है, और आपके पास इस तरीका का धमकी जो है जो की photo morph करने का जो की धमकी आप लोग को मिलता है तो इस से बचने का एक और तरीका है क्या है दिखिए पहला बात है, यह लोग जो करते हैं यह इस तरीका काम यह सभी हम लोगों के जैसे इंसानी है, ऐसा नहीं कि यह कोई अलग तरीके का लोग है हमारे इंडिया से ही बिलाउं करते हैं यह लोग, इन लोगों का कुछ ही मतलब क्या है अभी के टाइम में इन लोगों को सभी को पता है कि पैसा कमाने का चुल किसको नहीं होता है, ठीक है, तो इन लोगों को पैसा कैसे मिलता है, कमिशन बिसनस में मिलता है, और इतना ज़ादा पैसा कमाते हैं इन लोग, तो इसके चक्र में क्या होता है, यह गलत काम करते हैं, त आप लोगो को simple बात मैं हर वीडियो में यही बोलता रहता हूं कि आप लोग कुछ भी किसी का बात सुनना नहीं है ठीक है आप लोग को सिर्फ और सिर्फ जो है इसका ignore करना है जो भी message आता है इस तरीके अगर message आता है तो आपको उसका उल्टा मजा पर दे देता है कोई contact list मतलब जो loan application का जो बंदा है वो अगर मुझसे contact contact करता है और यह गंदा picture भेजता है मैं उसको एक ही बात बोलता हूं ठीक है क्या बोलता हूं कि अरे वाई हो कि आपका WhatsApp में आपका photo change कर सकते हो ऐसा कुछ हो सकता है ठीक है या फिर आप बोल सकते हूं कि मैं उसका दोस्त हूं या फिर उल्टा जवाब देना है ठीक है तुमको जो करना है करो अगर आप इस तरीके से आप लोग बात करते हो सबसे पहला आप लोग को यही करना है और आप इसी तरीके से बच सकते हो उनके जो धमकी से ठीक है वो लोग जो चाते है वो रोग लगाना है यही वो आप लोगों को समझ में आ रहा है कि अगर आप लोग इनका बात सुनते हो तो आप लोग फस जाओगे आप लोगों को एक ही काम करना है कि इन लोगों का जो बात है वो सुनना नहीं है ठीक है अगर आप सुनते नहीं हो तो आप लोग को इस तरीके का परिशन नहीं पड़ेगा मैं बार-बार एक ही बात बोल रहे हो ध्यान से सुनियागा कि अगर आपको कोई करता है इस तरीका कई धमकी देता है कि मैं आपके कॉंटेक लिस्ट पर मैं भेज दूँगा आपको सिंपिल डिना कर रहे हैं यह हो इन लोग के बात बात अब घर वालोग अगर भेज दिया तो अब कैसे बच सकते हो देखिए पहला बात है आपका जो आईडी है वो मिस्यू सकते हो ओफ्लाइन आपके अंधसर भाल उब करना है और आप लोग को फ्रोड हूआ है और आप लोग को घरवालों को यही बोलना है कि आपने छोई इस तरीके का लोन वगर कुछ नहीं लिया है, आपने एक वेबसाइट में गया था, आपका वेबसाइट से आपका फोन हैक हुआ है, सारा कुछ डॉकुमेंट्स वहाँ से चुरा लिया है, और इस तरीके का धंकी दे रहा है कि मानो, अभी जो है, पैसा दो, एक लाग रुप करना है, अगर आप उसका जवाब देते हो, तो आप खुद फस जाओगे उसके चकर में, तो इस तरीके का डराना है आप लोगों को, जो फैंबली मेंबर्स आपको बोलेगा, कि हां मेरे पास कॉल आया था, यह आया था, तो आपको इस तरीके से बचना है, क्योंकि इन लो खुश इस तरीके का बोल रहा है, आप लोगों को, simple इस से बात करना है, कुछ अलग तरीके से, ठीक है बिना धारे बात करना है, घरवालों को अगर कुछ बोलना है, तो आपको जो प्रोसेस बताया है, आपको यह जाधा दीन तक जिलना नहीं होगा, क्योंकि अगर आप इ किसी दूसरे के पास से वापस लेगा. इसी चलते जो है कुछ दिन आपके पीचे पढ़ा रहता है, अगर आप लोग देखते हो कि को response नहीं मेरा है कुछ नहीं कर रहा है, फिर वो छोड़ देता है. तो आप लोगो को सभी को इसी तरिके से जो है चलना है तभी आप